9 अक्टूबर और 10 अक्टूबर का दिन कन्या राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Amrita Astro में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी इन दो दिनों के राशिफल के बारे में, इन दो दिनों में होने वाले ग्रह गोचर के बारे में, इन दो दिनों में आने वाले तिथि पर्व के बारे में। तो बस एक छोटा सा निवेदन है कि चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाएं। अब सबसे पहले तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि इन्हीं के प्रभाव से आपकी जो दिनचर्या है उसमें कई तरह के बड़े-बड़े बदलाव भी देखने को मिलते हैं। 9 अक्टूबर बुधवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि, नवरात्र चल रहे हैं। मूल नक्षत्र रहेगा। मूल नक्षत्र को अगर आपने सुना है तो ये काफी उग्र और तीक्ष्ण स्वभाव का नक्षत्र कहा जाता है। सौभाग्य नाम के योग के साथ दिन की शुरुआत होगी, लेकिन ये योग सुबह 7 बजे तक, उसके बाद शोभन नाम का योग बन जाएगा, जो कि एक शुभ योगों की श्रेणी में आता है। चंद्रमा धनु राशि में होंगे और चंद्रमा का ही नक्षत्र मूल नक्षत्र रहेगा। सूर्य कन्या राशि में हस्त नक्षत्र में विराजमान है। राहुकाल का समय नोट करें, क्योंकि ये वो समय होता है जब आपको किसी नए कार्य की शुरुआत नहीं करनी होती। वो समय होगा दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से एक बजकर पैंतीस मिनट तक। अब अगर 10 अक्टूबर की बात करें तो गुरुवार का दिन होगा। शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि होगी। पूर्व साढ़ा नक्षत्र जो कि एक उग्र और क्रूर स्वभाव का ही नक्षत्र है, अतिगण नाम का योग बनेगा। चंद्रमा धनु राशि में, सूर्य कन्या राशि हस्त नक्षत्र। लेकिन आज सूर्य के नक्षत्र का भी परिवर्तन है, चित्रा नक्षत्र में सूर्य पहुंचेंगे। अब इस दिन का जो राहुकाल का समय है वो दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट से तीन बजकर दो मिनट तक रहेगा। इसके अलावा दो ग्रहों का राशि परिवर्तन भी है। एक तो 9 अक्टूबर के दिन गुरु जो है वो वक्री हो जाएंगे लगभग 119-20 दिनों के लिए, और दूसरा 10 अक्टूबर के दिन बुध का राशि परिवर्तन है, जो आपकी राशि के स्वामी है, अभी तक आपके लग्न में विराजमान थे सूर्य केतु के साथ, लेकिन आज 10 अक्टूबर के दिन उनका राशि परिवर्तन हो जाएगा और वो इससे अगली राशि तुला राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जहां शुक्र मौजूद हैं। 13 अक्टूबर तक उनका शुक्र के साथ संबंध रहेगा, उसके बाद शुक्र का भी राशि परिवर्तन हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से ये जो तिथि नक्षत्र हैं इनका प्रभाव है, इनका योग है और इनका प्रभाव कैसा है ये चलिए जानते हैं। 9 अक्टूबर की पहले बात करेंगे। हेल्थ की अगर देखी जाए तो हेल्थ आपकी ठीक ठाक रहेगी। ऐसा नहीं कि हेल्थ की वजह से आपके काम रुकें या आपके, आपके काम बिगड़ें या आप काम ना कर पाओ। वो ठीक ठाक रहने वाले, बहुत अच्छी नहीं कह सकते, लेकिन ऐसी भी नहीं होगी कि उसकी वजह से आपके कार्य ना बने।
आप बड़े धार्मिक प्रवृत्ति के इस दिन रह सकते हैं और आध्यात्मिक कामों को करने में बड़ी रुचि रहेगी आपको, धर्म कर्म से जुड़ने की रुचि आपके लिए रहेगी। तो अगर उस लिहाज से देखा जाए तो काफी अच्छा दिन है आपके लिए। साथ ही अगर हम आपके करियर की बात करें तो मैं कहूंगी करियर के मामले में भी काफी अच्छा दिन दिखाई दे रहा है, क्योंकि आज के दिन धन लाभ होने की बहुत संभावनाएं हैं। पैसा आने का बड़ा जबरदस्त योग बना हुआ है आपके लिए। मन की शांति का भी आप दान पुण्य भी आज करेंगे और उस दान पुण्य को करने से आपके मन को बड़ी शांति मिलेगी, जिससे आप अपनी हर एक परेशानी को भूलेंगे और परिवार के साथ एक अच्छा वक्त बिता पाएंगे। आज के दिन आप अपने अपनों की, अपने प्रिय की भावनाओं को समझेंगे। महत्वपूर्ण व्यापारिक को सौदे करेंगे, लेकिन इन सौदों को करते समय दूसरों के दबाव में बिल्कुल ना आए। इस राशि के जो जातक हैं उनको अपने जीवन साथी को खुश करने के लिए आज थोड़ी सी मशक्कत जरूर करनी पड़ सकती है, लेकिन जब दिन की शुरुआत होगी तो बहुत ही अच्छी तरीके से दिन की शुरुआत होगी। जैसे आपके परिवार के सदस्य हो गए उनके साथ बड़ी प्रेम की भावना रहेगी और आपका उनके साथ बड़ा अच्छा वक्त भी बीतेगा। प्रेम जीवन में अगर आप अपने साथी को लेकर किसी बात के लिए चिंतित थे तो उनकी जो चिंता है उसको, अपनी जो आपकी जो चिंता है उसको दूर करने का प्रयास आप करेंगे। आपके जो आवश्यक कार्य हैं वो पूरे हो पाएंगे। आपकी दिनचर्या काफी अच्छी रहेगी। ऐसा जरूर हो सकता है कि आप परिवार में जब लोगों के साथ बात कर रहे हों तो आपका कोई परिवार का ही वरिष्ठ सदस्य उसको आपकी कोई बात बुरी लग जाए, तो ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं चंद्रमा मूल नक्षत्र में है। अब थोड़ा बहुत क्रोध, चिड़चिड़ापन ये चीजें तो रहेंगी, उग्र स्वभाव भी थोड़ा सा रह सकता है। तो अगर ऐसी चीजें हो जाती हैं, आपके किसी बड़े को आपकी बात बुरी लग जाती है तो आप माफी जरूर मांगें और लोगों का सहयोग भी आपके साथ रहेगा। आप अपनी बातें उनके सामने रख सकते हैं ताकि कोई आपको गलत ना समझे, क्योंकि आपको गलत भी समझा जा सकता है। जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा, उनके सहयोग से आप अपने कार्यों को भी पूरा करते हुए दिखाई देंगे। देखिए, चंद्रमा धनु राशि में है और धनु राशि के चंद्रमा यानी कि आपके चौथे भाव के चंद्रमा, तो आज आप अपनी परेशानियों को एक तरफ त्याग कर, वैसे परेशानियां आज कुछ ऐसी कुछ खास बहुत बड़ी नहीं होने वाली हैं, लेकिन आप अपनी उन चीजों में अपने आप को सम्मिलित करेंगे जिनसे आप खुद को प्रेरित महसूस करते हैं, जो आपको खुशियां देते हैं। अपने दोस्त हो गए, परिवार हो गए, उनके साथ वक्त बिताना आज आप पसंद करेंगे और बड़ा अच्छा दिन आपके लिए रहने वाला है। शाम का समय बहुत अच्छा है, आपके कुछ इंपॉर्टेंट काम बन सकते हैं, कोई बाहर जाने का मौका आपको मिल सकता है, तो पांच बजे से बहुत अच्छा समय आपके लिए दिखाई दे रहा है। कोई शुभ कार्यक्रम जिसका हिस्सा आप बन सकते हैं।
अब गुरु जो है वक्री होंगे, उनका क्या प्रभाव होगा इसके ऊपर मैं पहले ही वीडियो बना चुकी हूँ, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। 10 अक्टूबर की बात कर लेते हैं। 10 अक्टूबर का दिन क्या है, क्या कहता है आपके लिए? तो इस दिन भी चंद्रमा जो है वो आपके धनु राशि में ही रहेंगे और भाग्य के हिसाब से देखा जाए, उस दृष्टिकोण से हम देखें तो उत्तम दिन दिखाई दे रहा है। परिवार में भी कोई मांगलिक कार्यक्रम होगा जिसके होने से परिवार में परिजनों का आना जाना लगा रहेगा और कार्यक्षेत्र में भी आप सबको जोड़ने का काम करेंगे। आपके सहयोगी हो गए, उन सभी को जोड़ने का काम करेंगे। आपकी जो एक वाणी है, वाणी की जो सौम्यता है वो मान सम्मान दिला सकती है। मैं हमेशा कहती हूँ वाणी बहुत कुछ कर सकती है, सब कुछ वाणी करती है। आपकी वाणी सौम्य होगी तो लोगों के बीच में एक बड़ी अच्छी पहचान बनेगी। आप वाणी से ही हर सारे काम बनवा पाएंगे और अगर आपकी वाणी कटु है तो बने बनाए काम को भी बिगाड़ सकते हैं। आप कोई वाहन खरीदना चाह रहे थे, मन में वाहन को खरीदने की इच्छा बड़ी चल रही थी, तो इन दो दिनों में आपकी वाहन खरीदारी की इच्छा पूरी हो सकती है। उसके लिए भी बड़ा अच्छा योग बना हुआ है। परिवार के लोगों का भी उसमें पूरा समर्थन रहेगा, सपोर्ट करते हुए दिखाई देंगे। और ससुराल पक्ष से आज कुछ ना कुछ खुशी की खबर सुनने को जरूर मिल सकती है। ये खुशी किसी भी तरह की हो सकती है, लेकिन सुनने को जरूर मिलेगी। तो वहां चीजें जो है वो भी अच्छी दिख रही हैं। आप अपने रुके हुए कार्यों को पूरा कर पाएंगे और आपको उन सभी चीजों पर एक बार नजर जरूर डालनी होगी। आ, उन उन पर एक नजर डालनी होगी। आप में से जो लोग डिपार्टमेंट बदलने के बारे में सोच रहे हैं तो उनके लिए भी कुछ ऐसे चांसेस बन रहे हैं। बिजनेस करते हैं आप तो उसमें सोचने का ढंग आपका बदलेगा, बड़ी अच्छी तरीके से सोच विचार करके आप चीजों को करेंगे जिससे फायदा हो सकता है। आपके आइडियाज हैं, अपने आइडियाज को अपनी मेहनत से हकीकत में बदलने का कार्य रखेंगे और यही सफलता का मूल मंत्र भी है कि आप जो सोचते हैं उस पर आप अमल करें। उतार चढ़ाव हमेशा जीवन में आते रहते हैं, कभी उतार आएगा कभी चढ़ाव आएगा, लेकिन जब आपकी आर्थिक स्थिति लगातार बनी रहती है, आप उस पर मेहनत करते हैं तो उसका रिजल्ट पाकर भी खुशी होती है। छोटे मोटे बदलाव होंगे जिससे चिंतित ना हो। छोटे मोटे बदलाव अच्छा है कि पॉजिटिविटी के लिए बहुत अच्छे हैं। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो मुझे दोनों दिन आपके लिए बहुत अच्छे दिख रहे हैं। अच्छे से आप इस जो गोचर होने वाले हैं उनका भी रिजल्ट प्राप्त कर पाएंगे। आप भगवान विष्णु की आराधना करें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जप आप करेंगे तो नौकरी, बिजनेस, हर एक चीज के लिए अच्छा रहेगा। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें।